Students, exercise 7.6 integration by parts का हमने फर्स्ट पार्ट तो कर लिया था, जिसमें हमने इसका बेसिक और सिक्स सम किए थे। क्वेश्चन नंबर सेवन से हम यहाँ स्टार्ट करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो उसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरी सारी वीडियोस को देख सकें। क्वेश्चन नंबर सेवन है x sine inverse x. X sine inverse x है तो integration बाय पार्ट्स में हमें सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि हम इसका फर्स्ट पार्ट किसको लें, सेकंड पार्ट किसको लें। तो फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट को देखने के लिए एक रूल मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था, जो कि I L A T E, जिससे I inverse, L logarithm, A algebraic, T trigonometric और ई एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता है। तो एक्स एल्जेब्रिक फंक्शन है और ये जो पहले आता है, जैसे ये इनवर्स फंक्शन है, इनवर्स फंक्शन पहले आ रहा है इसमें, तो इनवर्स फंक्शन को हम फर्स्ट फंक्शन लेंगे और एल्जेब्रिक बाद में आ रहा है तो ये सेकंड फंक्शन। तो बाय पार्ट्स का ये रूल था, फर्स्ट और सेकंड अगर पार्ट हैं तो बाय पार्ट्स में जब हम करते हैं तो फर्स्ट पार्ट को एज it is रखा जाता है, सेकंड का integration करते हैं, माइनस integration करेंगे किसका, सबसे पहले तो डेरिवेटिव करेंगे फर्स्ट पार्ट का, सेकंड पार्ट का integration करेंगे और वो जो भी आएगा उसका integration होता है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो ये है रूल integration बाय पार्ट्स का, क्योंकि कई क्वेश्चन हैं हमारे जो पहले मेथड हमने किए हैं उससे नहीं हो पाते हैं, तब हमें ये integration बाय पार्ट्स इस तरह के सम्स में लगाना होता है। तो इसमें हमने first part sine inverse x लिया है, तो first part sine inverse x, integration करेंगे सेकंड पार्ट का, सेकंड पार्ट है x d x, minus derivative करेंगे फर्स्ट पार्ट का d by d x of sine inverse x और integration करेंगे सेकंड पार्ट का, सेकंड पार्ट है एक्स, ठीक है। और फिर इन सब का भी हमने करना है integration जब ये सोल्व हो जाएगा। तो sine inverse x, integration of x होता है x square by two minus sine inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है, साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव होता है one by one minus x square और ये x square by two plus c लग जाता है जैसे integration एक हो जाता है, राइट। ये x square by two sine inverse x, यहाँ अभी हम इसको सोल्व करना है तो ये वन बाई टू है, इसको हम बाहर ले जाएंगे। यहाँ हम क्या देख रहे हैं, ये एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर है, तो इसको माइनस एक्स स्क्वायर बनाने के लिए माइनस हम अंदर ले जाएं तो ये प्लस बन जाएगा, ठीक है। ये क्या बन गया, प्लस, और यहाँ पे वन माइनस एक्स स्क्वायर है तो वन प्लस कर लो, वन माइनस कर लो, इस फॉर्म में बना लिया इसको, इस एक्स स्क्वायर को। ये माइनस अंदर ले गए थे, minus x square plus one कर लिया, माइनस वन कर लिया, नीचे है वन माइनस एक्स स्क्वायर, साथ में लगाना है इसके डी एक्स, जो डी एक्स सबके साथ भूलना नहीं है, राइट। तो अब क्या करेंगे, हम इसको ब्रेक करके लिख लेंगे।
यानी वन माइनस एक्स स्क्वेयर के नीचे भी आ जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वेयर, और यहाँ पे वन बाई टू सबके साथ कॉमन है तो हमने यहाँ पे ब्रैकेट लगानी पड़ेगी, minus one by one minus x square, ऐसे लिख सकते हैं इसको। इसके नीचे लिखो इसको माइनस वन बाई, तो ये आ गया, इसके साथ लगाना है d x plus c plus c भी कंटिन्यू करना है। X square by two sine inverse x है प्लस वन बाई टू, ये देखो ये वन माइनस एक्स स्क्वेयर की एक पावर है, ये ये हाफ पावर है, तो ऊपर जाएगी वन में से हाफ पावर जाएगी, वन में से हाफ पावर जाएगी तो हाफ ही रहेगी ना, तो ये वन माइनस एक्स स्क्वेयर इसलिए ऊपर आ जाता है, ठीक है, ये इसलिए हम ऐसे करते हैं minus one by one minus x square d x plus c, right. अब ये है x square by two sine inverse x plus one by two, integration करना है हमें वन माइनस एक्स स्क्वेयर का भी और इसका भी। अब वन माइनस एक्स स्क्वेयर का integration आपने ऐसा कोई फॉर्मूला अभी तक पढ़ा नहीं है कि वन माइनस एक्स स्क्वेयर का फॉर्मूला आपको आता हो, लेकिन इस, इससे नेक्स्ट एक्सरसाइज में आप करने वाले हो, क्योंकि वो हम a square minus x square का integration क्या होता है, x by two a square minus x square, ये इसी फॉर्म में है ना, a square minus x square, तो ये यहाँ बन जाएगा। ये फॉर्मूला हम इस पर लगा सकते हैं क्योंकि हमें कभी भी ये नहीं आता कि इस एक्सरसाइज के अकॉर्डिंग कीजिए, तो हमें सारे फॉर्मूले ही याद रखने हैं, तो ये आपको कन्वीनियंट रहेगा। अदरवाइज दूसरे फॉर्मूले भी हैं, लेकिन ये सबसे आसान रहेगा क्योंकि ये फार्मूला आपको अगले एक्सरसाइज के लिए लर्न तो करना ही है। तो ये बन जाएगा एक्स बाई टू है इसमें, तो x by two a square, a square क्या है, integration तो हम कर रहे हैं, तो यहाँ पे लग जाएगी bracket x by two a square, a square है one minus x square plus a square है one, one by two sine inverse x by a, a है वन, ठीक है, ये हो गया इसका integration, ठीक है। आ, अब क्या है, इसका भी करना है minus one by one minus x square. अब हमें ये याद रखना है कि साइन इनवर्स में है तो हम साइन इनवर्स में ही बनाना प्रेफर करेंगे। ये माइनस वन बाई टू लग जाएगा, देखो इससे मल्टीप्लाई करके माइनस वन बाई टू, और one by one minus x square का integration क्या होता है, one by one minus x square का साइन इनवर्स एक्स, तो इसको लिख देंगे साइन इनवर्स एक्स, लगा देंगे प्लस सी, ठीक है। अब इसको सोल्व ही करना है क्योंकि integration हम सबका कर चुके हैं, इसका integration हो गया है, इसका integration हो गया, सबका integration हो गया। अब इसको सोल्व करके ही लिखना है। ये बन जाएगा x square by two sine inverse x plus x by four one minus x square plus one by four sine inverse x minus one by two sine inverse x plus c. अब ये क्या करेंगे, one by four minus one by two, देखो सेम चीज़ बन रही है, क्या बन रही है, साइन इनवर्स एक्स में है दोनों, तो one by four minus one by two क्या होगा, तो फोर एलसीएम आ जाएगा, one minus two minus one by four बन जाएगा ये। तो इन दोनों को मर्ज कर लेंगे, एक्स स्क्वेयर बाई टू, और ये क्या बन रहा है माइनस वन बाई फोर, तो माइनस वन बाई फोर यहाँ लिख लेते हैं क्योंकि इनमें से भी साइन इनवर्स एक्स कॉमन आ जाएगा, प्लस में x by four one minus x square है, प्लस में सी है। ठीक है, इसको हम एलसीएम ले लेंगे, four two x square minus one बन जाएगा, साथ में आ जाएगा sine inverse x plus x by four one minus x square plus c. ठीक है, लेकिन अगर कई बार हमें ऐसे लगता है जैसे ये माइनस था, हमने तो यहाँ ये माइनस को बाहर रखा इस क्वेश्चन में और इसको लगा दिया साइन इनवर्स एक्स, तो अगर माइनस का हम integration करते तो ये इसका integration कोस इनवर्स एक्स भी तो हो सकता था। तो कोस इनवर्स, क्योंकि minus one by one minus x square का कोस इनवर्स एक्स होता है, तो थोड़ा सा आंसर उस हिसाब से चेंज भी आ सकता होता है क्वेश्चंस का। ठीक है, अब करेंगे हम एट है x tangent inverse x d x, तो इसके अंदर फर्स्ट पार्ट इनवर्स वाला होगा, इनवर्स वाला पहले आता है क्योंकि इस रूल में, और एल्जेब्रिक बाद में। तो इससे हम क्या करेंगे, फर्स्ट पार्ट हम लिखते हैं as it is, second part का करते हैं integration माइनस फर्स्ट पार्ट का करते हैं डेरिवेटिव, और फिर integration करते हैं हम सेकंड पार्ट का और पूरे का फिर से डेरिवेटिव करते हैं। ये हमने लगा दिया रूल इंटीग्रेटिंग बाय पार्ट का, टेंजेंट इनवर्स एक्स, एक्स का integration x square by two minus tangent inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है one by one plus x square और एक्स का x square by two, d x लग जाएगा साथ में क्योंकि अब इसका integration फिर से करना है। एक्स स्क्वायर बाई टू पहले लिख लेते हैं, टेंजेंट इनवर्स एक्स बाद में, माइनस वन बाई टू क्या आ जाएगा कॉमन। ठीक है, माइनस वन बाई टू बाहर ले लेते हैं, कांस्टेंट है क्योंकि ये x square by one plus x square बन रहा है। ठीक है, तो हम इस फॉर्म में बना लेते हैं इसको, वन प्लस और वन माइनस कर लेते हैं। ठीक है, ये हम सभी क्वेश्चंस में लगा रहे हैं, इससे पहले वाले में भी हमने ऐसे ही किया था। X square by two tangent inverse x minus one by two, तो one plus x square by one plus x square बन गया one minus one by one plus x square. इन दोनों को ब्रेक करके लिख लिया ना ऐसे, इसके नीचे भी लिख लो, इसके भी लिख लो। ठीक है, अब क्या करना है, इस सब का integration होना है, integration का निशान आना है। ये ये अब क्या बन जाएगा, x square by two tangent inverse x है minus one by two, one का integration x minus one by one plus x square का integration क्या आ जाएगा टेंजेंट इनवर्स एक्स, लगा देंगे प्लस सी। अब ये integration हो चुका है, अब हमने इसको सिर्फ सोल्व करके लिखना है। वो कैसे, minus one by two x plus one by two tangent inverse x.
अब क्या करेंगे, टेंजेंट इनवर्स एक्स की टर्म है तो दोनों को मर्ज कर लेते हैं। तो tangent inverse x by two दोनों में ही आ रहा है और यहाँ बचेगा x square plus one minus one by two x plus c, और ये आ जाएगा इसका आंसर। आगे करेंगे हम question number nine, integration x cos inverse x, इसमें भी cos inverse x first part, ये सेकंड पार्ट, तो first part as it is, second part का integration minus derivative of first part, integration of second part, और सबका फिर से integration. कोस इनवर्स एक्स, इसका integration करेंगे x square by two minus cos inverse x का derivative minus one by one minus x square होता है, और एक्स का integration x square by two, इसका करेंगे फिर से integration करना है रूल के अकॉर्डिंग। अब क्या होगा, ये क्या है, माइनस एक्स स्क्वायर है, ठीक है, ये टू जो कांस्टेंट है इसको बाहर लिख लिया। अब क्या करेंगे, इसको सोल्व करने के लिए वन ऐड कर देंगे और वन सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। अगले स्टेप में क्या करेंगे, ये तो एज it is चलता रहेगा, ये तो हो चुका है इसका। ये क्या करेंगे, वन माइनस एक्स के नीचे इसको लिख देंगे, यहाँ तक तो सेम ही लिखते आ रहे हैं, minus one by one minus x square लिखेंगे। ये क्या हो जाएगा, ये वन माइनस एक्स स्क्वायर की वन पावर है, ये हाफ पावर है, तो वन में से हाफ पावर जाएगी तो हाफ रह जाएगी, तो यानी वन माइनस एक्स स्क्वायर की हाफ पावर को हम रूट ही बोलते हैं, तो ये बन जाएगा minus minus plus one by two one minus x square, ठीक है, डी एक्स। ये है x square by two cos inverse x minus one by two one minus x square है, वन माइनस एक्स स्क्वायर का अभी तक तो हमने कोई रूल नहीं किया, लेकिन नेक्स्ट सेवन पॉइंट सेवन में आ जाएगा। क्या होता है a square minus x square का रूल, एक्स बाई टू, ये है x, x by two, a square minus x square, a square minus x square, ये ए स्क्वायर है ना इसमें, one minus x square plus a square, a square कितना है, वन है, one by two sine inverse x by a, right, a क्या है वन, ठीक है, इसका integration ये हो गया प्लस वन बाई टू, क्योंकि हम ये इसको अलग अलग दे दिया था तो ये plus one by two sine inverse x आ गया, ठीक है। अगर हमें इसको कोस इनवर्स एक्स में ही बनाना है तो हम इसको माइनस इधर भी माइनस इधर भी कर देंगे पीछे से आंसर मैच करने के लिए, लेकिन ये मैं इसलिए अलग तरह से किया है क्योंकि पेपर में आपको कौन सा कई बार नहीं आ जाता, तो हम किसी भी तरह से करें आंसर हमारा हमारा फॉर्मूला ठीक होना चाहिए, आंसर हमारा थोड़ा थोड़ा डिफर हो सकता है, ठीक है, इसलिए मैंने थोड़ा अलग मेथड से किया है। X square by two cos inverse x, ये minus x by four minus one by four sine inverse x plus one by two, इन दोनों को मर्ज करके प्लस वन बाई फोर आ जाएगा, और इन दोनों को हम मर्ज नहीं कर सकते क्योंकि कोस इनवर्स है ये साइन इनवर्स एक्स। अगर हम ये कोस इनवर्स ही लेते माइनस माइनस यहाँ लेके तो ये कोस इनवर्स में आ जाता, ये ये भी इससे मर्ज हो जाता, तब आपका बैक आंसर से मैच करता आंसर, ठीक है। लेकिन हम जब एग्जाम में करते हैं तो हमें जो सा मेथड दिमाग में आता है हम वो करते हैं, तो इस तरह से भी आंसर ठीक है।
क्वेश्चन नंबर टेन है साइन इनवर्स एक्स का स्क्वायर डी एक्स। तो इसके अंदर क्योंकि स्क्वायर दे दिया तो फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट हमें नहीं पता चल रहा, तो हम साइन इनवर्स एक्स को थीटा पुट करके देखते हैं। तो ये बन जाएगा x equal to sine theta, d x आ जाएगा cos theta d theta, sine inverse x की जगह यहाँ थीटा आ जाएगा, थीटा का स्क्वायर, डी एक्स की जगह कोस थीटा डी थीटा। ठीक है, अब क्या करेंगे, इसको फर्स्ट पार्ट और इसको सेकंड पार्ट लेंगे, क्योंकि हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो हमारा फार्मूला है इससे देख लो, क्योंकि कोस का और साइन का हमें पता है integration, वैसे इसका भी पता है, लेकिन जब रूल के अकॉर्डिंग एल्जेब्रिक फंक्शंस को हम फर्स्ट फंक्शन लेंगे और ट्रिग्नोमेट्रिक को सेकंड लेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग हमने लिया है theta square cos theta d theta minus d by d d theta, theta square का डेरिवेटिव, कोस थीटा का क्या करेंगे integration, फिर फुल का हमने करना है डेरिवेटिव। कोस थीटा का integration हो जाएगा साइन थीटा, तो ये बन गया theta square sine theta minus theta square का derivative two theta, cos theta का integration साइन थीटा, तो ये टू थीटा साइन थीटा बन गया। तो इसको भी हमें एक बाय पार्ट करना है, माइनस टू हम बाहर ले लेते हैं और फिर इसको बाय पार्ट करते हैं, फर्स्ट पार्ट इसको वैसे ही, इसको सेकंड पार्ट, तो ये बन जाएगा थीटा साइन थीटा का integration डेरिवेटिव ऑफ थीटा और साइन थीटा का क्या करेंगे integration. तो साइन थीटा का integration माइनस कोस थीटा हो जाएगा, ये यहाँ तक का तो सेम प्रोसीजर चल रहा है, ठीक है, माइनस थीटा का डेरिवेटिव वन और साइन थीटा का माइनस कोस थीटा। अब एक स्टेप और भी रह गया इसमें, क्योंकि इनका integration हो गया, इसका integration बाकी है, तो इसी टर्म को यहाँ पे नोट कर लिया फिर से, ठीक है। इसका हमने फिर से करना है, तो इसका करेंगे तो माइनस टू कोस थीटा का क्या होता है integration साइन थीटा होता है। इसके बाद हम थीटा की वैल्यू पुट कर देंगे, थीटा हमने साइन इनवर्स एक्स लिया था, sine theta equal to x लिया था, तो थीटा स्क्वायर की जगह साइन इनवर्स एक्स आ जाएगा, साइन थीटा की जगह एक्स, टू थीटा की जगह साइन इनवर्स एक्स और कोस थीटा आ गया। कोस थीटा हमें तो साइन थीटा पता है, तो कोस थीटा क्या बन जाता है one minus sine square theta, that is one minus x square, one minus sine square theta minus two x plus c, ये बन जाएगा एक्स साइन इनवर्स एक्स का square plus two sine inverse one minus x square plus two x plus c, तो ये हो जाएगा इसका आंसर।